हेलो दोस्तों वेलकम बेक टू माई चैनल तो गाइस आपको अमारे चैनल पर मिलती हैं कंट्रोवर्सी और टीवी जगत और फिल्मों की लेटेस्ट अपडेट अगर आप अमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कम सल्मान खान की जो जई साल 2014 में एगी फिल्म नहीं आई है जिससे फैंस को काफी इंतजार है सल्मान खान की आने वाले फिल्मों का हालागे सल्मान खान के पास कई फिल्में हैं जिनका पेंच इंतिजार कर रहे हैं आपको बताते हैं कि सल्मान खान की पाइप लाइन में कौन सी फिल्में है आपको स्टाइब में हम साइब में जिल्में पास के पास काम बताते हैं जी हाँ गाईज साल 2014 में डिलीज जो सलमान खान की फिल्म किक को भी का भी पसंद किया गया था अब सलमान खान ने अपनी किक के सिक्वल किक चू को लेकर अपडेट दी है और इसकी शुटिंग 2020 में शुरू होगी और जैसा आप लोग जानते हैं कि सलमान खान और सारू क़ान में पहले काफी दुष्मनी दी पराव लोग वो लोग बिसमें बिलागर दोस्ती में आचिकी है जी यहां दोस्तों सुने में सारू खान के साथ नजर आने लाने हैं काफ़ी एक्साइटेड है और आप लोगों को क्या लगता है कि इस प्रिक्षर रही है यह उन जाने वाल फिल्प सिकंदर की हैं जिहां दोस्तों और इसका टेलर काफ़ी अच्छा है और लोगों को काफ़ी पसंद भी आ रहा है और डायलोग की काफ़ी मस्तर बढ़िया है और जो इसमें शुटिंग की गई है काफ़ी दमाजी तार पताए चारी है यह मूवी और काफ़ी अच्छी एक्षन भी प्रेस के अंबर सापको सलमान खान की फिल्म बजरंगी भाईजन जो है दोचर मंदरा में आई थी और इसे अच्छा रिस्पोंस भी मिला था सलमान खान की इस फिल्म का सिक्वल बजरंगी भाईजन चू का फैंस काफी इंतिजार कर रहे हैं उनकी नेक्स्ट जो है अपकमिंग मूवी आ सकती है ज इन पार्ट रिलीज हो चुके हैं और लोग काफी जादा इंटर्टेन हुए थे सलमान खान की फ्रेंचाइजी फिल्म दबंग के चोथे पार्ट दबंग पोर का इंतिजार किया जा रहा है सलमान खान की फिल्म शेर खान का का काफी समय से इंतिजार किया जा रहा है सलमान इस फिल्म उनके चोटे भाई सोहिल खान बनाने वाले हैं उन्होंने कहा है कि इस फिल्म जल्दी में सुरू हने वाली है उनकी नेग्स्ट फिल्म झो है उनका प्रोजेक्ट लाइन में किढ़ी हुई है उसका नाम है दबू सलमान खान lucky इक इंटर्मियू में बताया गया कि